तो दोस्तो CID की पूरी टीम फश चुकी है आई ग्यांग के जाल में जी हाँ दोस्तो CID की पूरी टीम जो की आई ग्यांग को हराने में सपन हुई थी CID के सीजन वान में लेकिन सीजन टू में आई ग्यांग पहले से भी और ज्यादा ताकतबर और खोंकार बनकर लोटी है और वो CID को खत्म करने के लिए बेरताब है तो दोस्तों CID के दया, फ्रेया, अभिचीत, पूर्भी, सचिन, फेडरिक्स ये सब आई ग्यांग दवारा छोड़े गए एक वाइरस के चपेट में आ चुके हैं तो क्या है ये वाइरस? क्या करेगा ये पूरी CID टीम के साथ? सब कुछ आपको पता चलेगा इस वीडियो में तो फटा फट से इस वीडियो को दिल से लाइक कर दीजिए और अगर चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब ज़रू करिए और नीचे कॉमेंट बॉक्स में CID लिखकर इस वीडियो को सपोर्ट करिए और अपना प्यार दिखाए तो दोस्तों CID की पूरी टीम एक खतरनाक वाइरस के चपेट में आने वाली है जो की आई ग्यांग ने छोड़ा है और यह जो वाइरस है यह CID बूरो में अंदर तक घुश चुका है और CID के सारे मेंबर्स जो है इस वाइरस के चपेट में आने के बाद एक दूसरे को खुद का दुश्मन समझने रखते हैं और एक दूसरे से मारपीट करना शुरू कर देते हैं अब CID को इस वाइरस से बचाने के लिए डॉक्टर तारीका और डॉक्टर सालूंखे को इसका एक एंटीडोट बनाना पड़ेगा तो क्या बोलो कामयाप हो पाएंगे सब कुछ आपको पता चलेगा सीजन टू में